हेलो फ्रेंट्स वेलकम तू आवर यूट्यूब चैनल इन्फो ग्यान बैंक ने ग्रोस एंपिए 78,472 करोड रुपए रिपोर्ट किया जबकि RBI का मुल्यांकन 81,089 करोड रुपए था नेक्स्ट अपडेट प्राइम मिनिस्टर मेरेंदर मोधी और उनके एकोनोमिक डिपार्टमेंट नेक्स्ट वीक में एकोनोमिस्ट और एडवाईजर से मिटिंग करेंगे जो कि 2020 के बजट में सैगिंग एकोनोमी में बिड टु बुस्ट के लिए रस्ता खोजेंगे उन्नीस दिसंबर को निती आयोक पुब्लिक वा प्राइवेट सेक्टर एकोनोमिस्ट से मिटिंग करेंगे नेक्स्ट देव फाइनस मिनिस्टर निर्मला सितारमन प्री बेजट कंसल्टेंट के लिए एक्सपर्ट से मिटिंग करेंगी नेक्स्ट अप्डेट आरगेने 24 इंटो 7 नेफ्ट फैसिलिटी के लिए अब एडिशनल कोलेटरलाइजड इंट्राडे लिक्विडिटी सिस्टम के जरिए यह सुईदा परदान करने वाला है इस फैसिलिटी इंट्राडे लिक्विडिटी आईडियल के टर्म एंड कंडिशन्स के अनुसा ही वर्क करेगी इस पेमिन सिस्टम के अनुसा 24 इंटो 7 फैसिलिटी दी जाएगी इस सुईदा के इस्तिमाल करके इलेक्ट्रोनिक फंड ट्रांस्पर फ्रोम वन अकाउंट टू अनुदर अकाउंट में फंड ट्रांस्पर किया जा सकेगा नेक्स्ट अपडेट फाइनिस मिनिस्टर ने लास्ट मन्त बताया था कि स्टेट रन बैंक्स में अप्रेल टू शेप्टमबर तक 95,760 करोड रुपे के फ्रोड रिपोर्ट किये गए आरबिय का डाटा बताता है कि फ्रोड ज्यादातर लोन से संबंदित और पब्लिक सेक्टर बैंक्स में हैं ये फ्रोड साल दर साल बरते जा रहे हैं जिससे फाइनिंसियल स्टेबिलिटी को खत्रा है जिससे कि बचत करताओं और जमा करताओं का आरबिय के परती विश्व सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें थैंक्स फ़र वचिंग दिस वीडियो